Hi, welcome all. Today we'll see a very interesting concept, universal set. Universe को हम लोग बोलते हैं पूरा विश्व, तो इसको बोलते हैं विश्व संच, universal set. Okay, let us observe the diagram. ये है सबसे बड़ा सेट, उसके अंदर तीन सबसेट है। ओके, पूरा सेट और ये सबसेट, उसके उपसंच A, B and C. Set A, C, D, E, three elements. B, N, K, M, L, four elements. Set C, G, H, O, I, J, five elements. और और भी पांच छह एलिमेंट्स है एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पड़े। तो पूरे यू में ये सब अंदर आ रहे हैं। हम लोग यू के बाहर का नहीं सोचेंगे, जो भी सोचेंगे इस सेट के अंदर। So this is universal set for us, विश्व संच, इसके बाहर का नहीं सोचेंगे। सो अपना universal set है, it is always denoted by U, विश्व संच। यू में ये सब आएंगे, तो हम लोग A B C D E F G H I J K L M N O P Q and R सभी है। सो मैं पूरा लिख देता हूँ, फर्स्ट टाइम बड़ा सेट ले रहे तो पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R. कुछ भी सॉल्व करना है venn diagram का सम, कुछ भी प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो first will write the list. पूरा जितना भी लिस्ट बनता है ना, पॉसिबल लिस्ट लिख लो। So it will make the, uh, आगे का प्रोसेस इजी। ये हो गया अपना पूरा सेट। फिर I write all the sets, A B है और सी है। I write all the sets. A में है C D E, B L K M N, B में है L K M N and C है G H I J O, G H I J O. Okay, पूरा अक्खा संच, पूरा अक्खा set, that is our universal set, विश्व संच पूरा का पूरा। फिर जो भी अंदर है सेट्स I wrote down और उसके एलिमेंट्स, उसके जो घटक है मैंने लिख दिए, यहाँ पे एलिमेंट्स लिख दिए।
अभी this is universal set. अभी एक कंसेप्ट है कॉम्प्लीमेंट्स। कॉम्प्लीमेंट मतलब उसको कंप्लीट करने वाला, पूरा करने वाला। सो दैट इज कॉल्ड पूरक संच। सो कॉम्प्लीमेंट इज ए डैश। अभी ए डैश क्या है? Definitely A dash is related to A. A क्या है? सी डी ई। ए में क्या है? सी डी ई। तो सी डी ई छोड़ के बाकी सब आएंगे A dash. That is complementary set. So A, A dash, A में है C D E, C D E छोड़ के बाकी सब A B, A B, F G H I J, F G H I J K L M N O P Q R, K L M N O P Q R, all other elements. A छोड़ के बाकी सब ए डैश। तो ये दोनों मिलके ये सेट कंप्लीट हो जाएगा। ए और ए डैश को मिला दिया तो बन जाएगा U. That is the concept. Now will write B dash. अभी तो आप लोग को समझ में आ गया बी डैश का मतलब क्या है, L K M N. B में कौन है? एल के एन एम। तो ये छोड़ के बाकी सब, ये छोड़ के बाकी सब रहेंगे, वो रहेंगे B dash, complement of B. B को कंप्लीट करने वाला, पूरा करने वाला पूरक संच। तो हम लोग लिखेंगे बी डैश। बी डैश में बी छोड़ के बाकी सब, ओके, बी छोड़ के एल के एम एन छोड़ के बाकी सब, A B C D E F G H I J K. अच्छा, के नहीं लिखना हम लोग को, एल के एम एन नहीं लिखना है, बाकी सब लिखने हैं, बाकी सब लिखने हैं। Okay, A B C D E F G H I J, A B C D E F G H I J, K L M N नहीं लिखना है, O P Q R, O P Q R. Very easy concept, simpler concept, बहुत इजी है ये। ए लिखा है सी डी ई, तो सी डी ई छोड़कर जो भी आएगा वो रहेगा ए डैश। बी लिखा है एल के एम एन, तो एल के एम एन छोड़ के जो भी आएगा बी डैश। अभी सी आप लोग आराम से लिखोगे सी डैश, जी एच ये छोड़ के, सी के एलिमेंट छोड़ के बाकी सब लिखेंगे, वो रहेंगे सी डैश में। ओके, सी डैश में कौन कौन आएगा? A B C D E F G, A B C D E F G, बराबर ना?
उसके बाद में जी एच आई है, यहाँ पे जी एच आई है तो जे, जे भी है, के एल एम एन ओ है, के एल एम एन ओ है, फिर P Q R, P Q R हो। आप लोगों को पता चल गया क्या लिख रहे हैं हम लोग। ए सेट है सी डी, तो सी डी छोड़ के बाकी सभी आएंगे ए डैश में। बी है एल के एम एन, एल के एम एन छोड़ के बाकी सभी आएंगे बी डैश में। क्यू है जी एच जे आई ओ, तो वो छोड़ के सभी आएंगे सी डैश में। अभी कंसेप्ट कैसा है कि ए को मतलब ए को और ए डैश को मिला देंगे तो यू बन जाएगा। That is इसको हम लोग बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री, कंप्लीट करने वाले सेट, पूरक संच। Okay, this is C D E and this is A B C D वगैरह वगैरह। ये दोनों को ज्वाइन कर देते, मिला देते ए और ए डैश को, तो बन जाएगा U. Okay, so A plus A dash तो बन जाएगा U, B plus B dash तो बन जाएगा U, C plus C dash तो बन जाएगा यू। इसको कंप्लीट हो जाएगा। Very easy concept. I request you diagram के लिए टाइम देना। Draw the diagram neat and clean. Diagram हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएगा। Okay, so I request you to give time to draw diagrams, do it's very seriously. As we can see, universal set, पूरा सेट, विश्वसंच U. There are two subsets P and Q. उपसंच दो है P and Q. P 2 4 6 14 20 16, पता चल रहा है ना, पूरा P, पूरा P. Q, this is पूरा Q, 6 14 20 12 24 10 8 22 वगैरह वगैरह, और एक्स्ट्रा भी पड़े 26 28 30। ओके, ये सभी के सभी आ रहे हैं यू में, तो you is our विश्व संच, पूरा का पूरा विश्व इसमें समाया हुआ है, universal set. सो सबसे पहले लिखेंगे हम लोग यू। कभी भी कुछ भी क्वेश्चन आता है, मैंने क्वेश्चन अभी तक देखा ही नहीं है, but before that I will write U P Q P dash Q dash. कुछ भी क्वेश्चन हो, कुछ भी क्वेश्चन हो, इस पे का कुछ भी क्वेश्चन आए यूनिवर्सल और कॉम्प्लीमेंट का, सबसे पहला काम है जो भी सेट है दिया जाएगा P Q P dash Q dash, जितना हो सकता है लिख लेंगे। ओके, यू, यू में तो पूरे आ जाएंगे। कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 2 4 6 8 10 12 14 16, ये सब इवन नंबर से कहाँ तक आ रहे हैं, 30 तक। तो मैं पूरे लिख देता हूँ, टेक योर टाइम, आराम से कंसेप्ट समझ लेना, अपने पास बहुत टाइम है। तो 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 twenty four, twenty six, twenty eight and thirty. थोड़े बड़े सेट लिए हैं मैंने। ओके, तो पूरा universal set अभी इसके बाहर का हम लोग को नहीं सोचना है, सभी सेट उसी के अंदर है, पी क्यू सब। अभी देखते हैं P, P two four six fourteen sixteen eighteen twenty, two four six two four six fourteen sixteen eighteen twenty, fourteen sixteen eighteen twenty. Okay, now Q six eight ten, six eight, ऐसा कोई रूल नहीं है कि सीक्वेंस में लिखना चाहिए सिक्स लाइन में, लेकिन अच्छा रहेगा क्रॉस चेक करने के लिए। Six eight ten twelve fourteen, twelve fourteen, फिर आ रहा है twenty twenty two twenty four, correct ना, कुछ मिस नहीं किया ना। Six eight twelve, six eight ten twelve, six eight ten twelve, उसके बाद में fourteen twenty twenty two twenty four, twenty twenty two twenty four. एक बार क्रॉस चेक करते हैं। पी में कितने हैं, one two three four five six seven, one two three four five six seven. Q में कितने हैं, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. Okay, और फिर आगे का क्या काम है, पूरा यू लिख दिया, पी लिख दिया, पी डैश आप लोग आराम से लिखेंगे। अभी ये इंपॉर्टेंट काम है, मैं यहाँ पे स्टार करके रखता हूँ। हम्म, स्टार किया, that is it is important step, इसमें कुछ नया सीखने वाले हैं। We already know that P dash means P को कंप्लीट करने वाला, जो पी में नहीं है वो two four six eight fourteen sixteen eighteen twenty छोड़ के, है ना, पी छोड़ के जो भी रहेगा वो रहेगा पी डैश। ये बाकी के जो लोग दिख रहे हैं राइट में वो है P dash. Okay, P dash लिखने के लिए पी पता होना चाहिए, दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग। मुझे पी डैश लिखना है, पूरक संच लिखना है पी का, तो पहले मुझे पता होना चाहिए पी। पी देख के मैं पी डैश लिख सकता हूँ, this is very important thing. P देखा two four six fourteen sixteen eighteen twenty, तो या तो मैं डायग्राम देख के लिखूंगा या यहाँ पे देख के लिखूंगा। अभी डायग्राम देख के तो आराम से लिख सकते हैं हम लोग, बचा हुआ जो भी है venn diagram है तो ओके, बट यहाँ पे देख के भी कर सकते हैं। कैसे, two four six, two four six, तो बाकी एट टेन ट्वेल्व, बराबर एट टेन ट्वेल्व, आगे चले गए ना, two four six fourteen sixteen eighteen twenty, fourteen sixteen eighteen twenty, तो बचा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू के आगे के सब ट्वेंटी टू twenty four, twenty six, twenty eight, thirty. Check करते हैं, व्हाट इज पी डैश, जो पी में नहीं है तो बराबर आ गए eight ten twelve twenty two, eight ten twelve twenty two, उसके आगे twenty four twenty six twenty eight thirty, है ना, twenty four twenty six twenty eight thirty correct है। आप यहाँ पे देख के लिखो या फिर सेट दिया रहेगा, any question can come. Exam में ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, एग्जाम में सेट्स ऐसे लिस्ट फॉर्म में भी दिए जा सकते हैं, समटाइम्स रूल मेथड से भी, गुणधर्म पद्धति से भी दिए जा सकते हैं। तो व्हाट एवर क्वेश्चन कम्स, अपना बेसिक पक्का होना चाहिए। पी में जो नहीं है वो है पी डैश। अभी क्यू में जो नहीं है वो है Q dash, complement of Q, पूरक संच क्यू का। तो जो क्यू में नहीं है वो है क्यू डैश, ये बाकी सब लिख देंगे two four sixteen eighteen twenty six twenty eight thirty. Okay, easy है। अभी क्यू डैश लिखेंगे, सिक्स से स्टार्ट हो रहा है तो टू फोर तो हो गया यहाँ पे, टू फोर तो हो गया यहाँ पे। फिर क्यू में कौन है, six eight ten twelve fourteen, तो six eight six eight ten twelve fourteen है, तो सिक्सटीन लिखना बाकी है, बराबर ना। Sixteen eighteen six eight ten twelve fourteen, six eight ten twelve fourteen हो गया, सिक्सटीन बाकी है। यहाँ पे डायरेक्ट फिर कौन आ रहा है, ट्वेंटी के आगे से सिक्सटीन एटीन बाकी है। ओके, उसके बाद में यहाँ पे है ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर तक, उसके आगे के बाद ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट थर्टी भी बाकी है, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट थर्टी। आराम से देख के लिखना, इतने बड़े सेट एग्जाम में नहीं आएंगे, हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। फिर एक बार चेक कर लेते हैं क्यू डैश क्या है, two four six, two four sixteen eighteen, two four sixteen eighteen और twenty six twenty eight thirty, twenty six twenty eight thirty. Diagram में देख के क्रॉस चेक कर लिया, बराबर है। नाउ इम्पॉर्टेंट थिंग, हम लोग देख रहे हैं कि इनमें कुछ इंटरसेक्शन भी है, पी एंड क्यू में इंटरसेक्शन भी है, दोनों को एक साथ भी लिखते हैं। तो एक्स्ट्रा यहाँ पे क्वेश्चन है, मैं लिखता हूँ P union Q and P intersection Q, P संयोग क्यू, पी छेद क्यू। पी union क्यू में क्या आएगा, टोटल union टोटल संयोग टोटल पी एंड क्यू, है ना, दोनों का union दोनों का टोटल, दोनों संयोग। Two four six eight ten twelve, two four six eight ten twelve, P और क्यू ना, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four, fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four. आराम से टाइम देना, आराम से लिखना, रुक रुक के, नो घाई। ओके, P union Q पूरा लिख दिया, two four six eight ten twelve, two four six eight ten twelve, fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four. Okay, सब लिख के हो गए। और P intersection Q, P intersection Q ये कॉमन ना, इंटरसेक्शन इज कॉमन, छेद common, six fourteen twenty, six fourteen and twenty, आराम से। अभी इंपॉर्टेंट थिंग, पी है तो मैंने पी डैश लिख दिया, क्यू है तो मैंने क्यू डैश लिख दिया। ओके, अभी मुझे पी union क्यू मिला तो I can write P union Q dash, complement of P union Q. Important thing है, पहले, पहले टेस्ट में ये पूछते ही पूछते, पहला टेस्ट में तो येणारच है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पी union क्यू डैश, मैं डैश कभी लिख पाऊंगा, कॉम्प्लीमेंट कभी लिख पाऊंगा, जब भी मुझे पी union की पता है। ये ही मैंने यहाँ पे बताया था, इंपॉर्टेंट है। पी कैसे लिखा, क्योंकि पी पता था, तो पी union क्यू कॉम्प्लीमेंट लिखना है तो पहले मुझे पता होना चाहिए पी union क्यू। अभी जो भी बचा कुछ है लिख दूंगा, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty twenty two twenty four P union Q में तो क्या नहीं है बाकी, इसमें क्या नहीं है, ये सब तो लिख के हो गया, तो बचा क्या, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट और थर्टी, ये सिर्फ तीन बचे, तो ये आएगा twenty six twenty eight and thirty. समझ में आ गया? जैसे पी लिखा है, जो पी में नहीं है पी डैश, क्यू में नहीं है क्यू डैश, वैसे पी union क्यू में जो नहीं है वो है P union Q complement, P union Q dash. अच्छा, पूरक संचक किसका, पी union क्यू। अभी पी इंटरसेक्शन क्यू का डैश लिखते हैं, पी इंटरसेक्शन क्यू पूरक संचक कॉम्प्लीमेंट्री। पी इंटरसेक्शन क्यू में सिक्स फोर्टीन ट्वेंटी है, तो ये छोड़ के सभी आएंगे यहां पे। फिर एक बार, जो पी में नहीं है वो पी डैश में आएगा, जो क्यू में नहीं है बचा हुआ क्यू डैश में आएगा। तो पी इंटरसेक्शन क्यू में जो नहीं है ये नहीं लिखेंगे, तीन छोड़ के बाकी सब। तो P intersection Q six fourteen twenty, six fourteen twenty, ये तीन छोड़ के सब लिखने हैं मुझे। क्या क्या है, टू फोर टू फोर, क्या क्या नहीं लिखना है, सिक्स फोर्टीन, सिक्स नहीं तो आएगा एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन नहीं, सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी नहीं, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर 26, 28 and 30 सब हो गए। अभी ये क्वेश्चन लिखते हुए ध्यान में रखना है, पहले P फिर P डैश, पहले Q फिर Q डैश, पहले P union Q फिर P union Q डैश, पहले P intersection Q फिर P intersection Q डैश। कम से कम दो तीन बार तो ये लेक्चर देखना पड़ेगा प्लीज, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू। फिर एक बार जितने सेट लिखे कॉम्प्लीमेंट, सेट लिखे कॉम्प्लीमेंट। फिर एक्स्ट्रा क्वेश्चन आता है P dash union Q dash and P dash intersection Q dash. अगर बेसिक पक्का है, इसके पहले का लेक्चर आप लोगों ने ध्यान से देखा है, union intersection पता है, संयोग छेद ठीक से पढ़ाई की है तो इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगा। P dash union Q dash का मीनिंग क्या होता है? P डैश और Q डैश साथ में। कहाँ पे है P डैश Q डैश? तो P डैश और Q डैश साथ में। देखो इसमें और इसमें फर्क है। P union Q whole dash, इसका मतलब है पहले P union Q को देखो फिर बचे हुए लिख दो। P intersection को देखो, P intersection Q, फिर P intersection Q complement लिख दो। But now we are writing P dash union Q dash. तो देखो P dash, P dash union Q dash, P dash Q dash साथ में, 2 4 8 10 12, 2 4 8 10 12, 2 4 8 10 12, 16 18 22, 16 18 22, 24 26 28 30, 24 26 28 and 30। P dash union Q dash का मीनिंग हुआ P डैश और Q डैश साथ में संयोग total. P dash intersection Q dash, P dash और Q डैश में कॉमन क्या है? Intersection is common. P dash Q dash common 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 common, 2 नहीं है, 4 नहीं, 8 नहीं, 10 12 नहीं, 16। डायरेक्टली क्या कॉमन दिख रहा है? 26 कॉमन, 28 कॉमन, 30 कॉमन। उसके पहले का कुछ भी कॉमन नहीं है। ओके, 2 4 16 18 24 कुछ भी कॉमन नहीं, ओनली 3 एलिमेंट्स आर कॉमन। तो P dash intersection Q dash में सिर्फ 3 ही कॉमन है, 26, 28 and 30। Okay, write it down properly. Will repeat the lecture. Next lecture में इसको फिर आसानी से देख लेंगे। उसके पहले कम से कम 2 बार ये लेक्चर देख लेना। Write very neatly. Enjoy learning. All the best.